हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मेरे चैनल पे तो आज हम आपको बताएंगे कि भगवान शिव भोलेनाद के मंदिर में जाते ही वे कौन शे दो शब्द हैं जिनें बोलने से भगवान आपकी सारी एक्षाओं को पूर्ण कर देंगे और आपकी पुकार शुनेंगे तो उससे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि ये मेरा पहला वीडियो है जिसमें मैं आप ना वॉइस एड कर रही हूँ तो थोड़ा सा मुझे नर्वस भी फिल कर रही हूँ तो चलिए फिर हम आपको बताते हैं कि वे कौन से दो शब्द हैं जिने बोलने से भगवान शंकर आपकी सारी मनो कामनाओं को पूर्ण कर देंगे तो वे दो शब्द हैं हरी ओम जैसे कि हम सब लोग जानते हैं कि भगवान विष्णू भगवान संकरी के आराध्य हैं भगवान शंकर भगवान विष्णू की पूजा करते हैं और भगवान विष्णू भगवान शंकर की पूजा करते हैं तो यदि हम भगवान शिव के मंदिर में जाकर हरी ओम नाम का तेज से उच्चारन करेंगे, उच्चेश्वर में उच्चारन करेंगे, तो भगवान शिव इससे बहुत प्रशन होते हैं, क्योंकि एक भगत का नाम यदि जब भगवान से जुड़ता है, तो एक भगत के इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है, तो इसलिए हमें भगवान शिव के मंदिर में जाते ही तेज सुर में हरी यॉम का मंत्र का उच्चारन करना चाहिए, यदि आपको मेरी जानकारी अच्ची लगी हो, यदि आपको मेरी बाते अच्ची लगी हो, तो प्लीज मेरे चैन थांक यू